जब भी परिवार की बात आती है अपने प्रिया जनों की बात आती है तो माता जी बड़ी कमजोर पड़ जाती है और इस वक्त सिमर के अंदर सिर्फ सिमर नहीं है उसके अंदर पाताली का प्रवेश हो चुका है जैसे कि आपने दिखाई है तो उसकी वज़ा से क्या हुआ है कि अभी सिमर के रूप में पाताली जो भी उससे करवा रही है और यह विश्वास नहीं होता कि जब आपका सबसे प्रिया जंद क्योंकि इस परिवार में सबसे प्रिया मेरे लिए सिमर है वो जब बिल्कुली उल्टे काम करें और हमारे परिवार को खुदी नुकसान पहुचाई जैसे मैंने कासीमर ढाल की तरह इस परिवार की रख्षक करती रही है उसने वो ही हमें नुकसान पहुचा है तो रक्षक ही भक्षक हो जाता है तो मेरे तो बुरे हाल हुई जाएंगे उमीद करती हूँ कि आज जो कुछ भी तुम्हें देखा महसूस किया उसे सिर्फ अपने तक ही रखोगी तुम्हारी जबान अंद्र हुई जाए उसके बाद वो मुझे बताने का मौका ही नहीं मिलता क्योंकि पाताली ऐसा गेम खेल जाती है जिसकी वज़ा से मैं हदपरब रह जाती हूँ कि ये क्या हो रहा है, इनको को सुनाई क्यों नहीं दे रहा है और धीरे धीरे वो सारे मुर्शित हो जाते हैं, बियोश हो जाते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि मेरा परिवार का खात्मा हो गया, वो अंत हो गया पादा जी ने हमारे परिवार के साथ क्या कर दिया जिसे मन बेटा देखो क्या हो गया हुआरे परिवाद के साथ यह सब कैसे हो गया मताजी अब तो हमारे जीने का कोई कारवी नहीं हो आना बुराई के अंदर भी थोड़ा बहुत अच्छाई तो होता ही है क्योंकि ऐसा कभी कोई पूरा काला नहीं हो सकता ऐसा उसका मानना है तो कहीं माताजी जो है उस छोटे से अच्छाई को क्या पाता लिके अंदर भी थोड़ी सी अच्छाई या सिमर के अंदर छोड़ी सी भी अगर अच्छाई बच्ची होगी तो उसी को वो प्रात्तना से ठीक करने की कोशिश करेगी क्योंकि जैसे कहते हैं बून-बून से सागर बनता है तो अच्छाई की एक बून भी काफी है इस वक्त मेरे परिवार को वापस लाने की मतरा लिए अच्छाई जी जी से बन ने आज इवन पूरी निश्ण से आके भगती की बता लिए उसे क्या क्या करवारी है बतरा लिए रें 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 क्यों यह